कि नमस्कार दोस्तों आप लोगों का स्वागत है हमारे गूगल बाबा के चैनल में तो आज हम सीखेंगे कि हम गूगल की ओग मिशन टेकनोलोजी का यूज करके एनिमल्स के साथ एनिमेशन कैसे कर सकते हैं वो भी बिल्कुल 3D में तो आए देखते हैं इसके कुछ वीडियो के सेंपल्स, हाहिए कर दो आए देखते हैं कर दो आए देखते हैं कर दो आए देखते हैं कर दो आए बिल्कुल 3D में तो आए जो आए झाल झाल श मन झाल व झाल झाल क्यब गल झाल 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 आपने जैसे देखा हमने कुछ वीडियोज बना है एनिमर्स के साथ 3D में आप भी ऐसा बना सकते हैं इसके इसके लिए आपके फोन में कोई आप की ज़रूरत नहीं है आपके पास होना जी इसे गूगल आप उसमें जाके आपको सर्च करना है कोई दियानिमर्स जैसे की शार्क आप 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 यहां तकी एलिगेटर भी है वहां पे चलो देखते हैं पूरी प्रोसेस की कैसे प्रच आपन करना है उसमें टाइप करना है टाइगर उसके बाद आपको सब 3D मोडल दिखेगा वीविं 3D क्लिक करना है वहां पे आपको टाइगर का 3D मोडल दिखाए देगा फुला टाइम लगेगा लोडोने में इसा मोडल दिखाए देगा इसको जूम करते है वीव इन यूर प्लेज या स्पेस को क्लिक करना है और उसको क्लिक करने के बाद आपको फॉन को इसे लेफ राइट हिलाना है ताके वो फ्लोर को पैचान सके और इस तरह से आपका 3D मोडल आपके सामने आ जाएगा काफी डिटेलिंग इसमें की गई है आवाज भी यह साथ में आप कैमेरे को नस्दिक ले जा सकते हो उसके एकदम कि वोइस भी साथ में हैं आप कैमेरे के साथ गुम सकते हो पूरा इसको आप एंड डाउं लेप टू राइट 360 डिग्री अराम से देख सकते हो बच्चों को यह बहुत पसंद आएगा कि इसकी डिटेलिंग आप देख सकते हो कितनी अच्छी है आप के फोन में एर गूगल होना चाहिए आप इसको लैब to राइट राइट रैट तो लैप 360 डिग्री टाउं भी कर सकते हो और इसकी साइज को छोटा या बढ़ा भी कर सकते हो पिंच टू जूम करके इसको छोडा कर सकते हो अच्छी तरह से आप इसको बढ़ा भी है I hope कि आपको और आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगा थेंक यू